इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको बता दें, भारत रत्न lata mangeshkar का निधन मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में हो गया है, जहां उनका इलाज चल रहा था। नितिन गडकरी ने ट्वीट करके lata mangeshkar को श्रद्धांजलि दी है। लंबे वक्त से वो अस्पताल में भर्ती थी और बेहद दुखद खबर ये हम आपको बता रहे हैं, भारत रत्न lata mangeshkar का निधन हो गया है। हालांकि, अ, काफी लंबे वक्त से वो अस्पताल में भर्ती थी, अ, कम से कम 15 दिनों तक वो वेंटिलेटर पर थी। उसके बाद उन्हें वापस घर ले जाया गया, लेकिन अचानक से जब उनको तकलीफ ज्यादा बढ़ी तो उन्हें वापस अस्पताल लाया गया और तब भी, अ, उन्हें वेंटिलेटर पर ही रखा गया था। और आज ये खबर जो हमें मिल रही है, हम सबके सामने आई है, बेख-, बेहद ही दुखद है। lata mangeshkar अब हमारे बीच नहीं रही हैं। 92 साल की उम्र में lata mangeshkar ने दुनिया को अलविदा कह दिया।